नमस्कार मैं हूँ आपके साथ संद्र जोशी और एकबर फिर से तहे दिल से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने नक्षत निगेता में अपने बात हो रही है दिवाली पर्व की दिवाली जो पर्व है वो अंदकार से प्रकाश की ओले जाता है आपके जीवन में रोशनी लेकर आता है नए उमंग लेकर आता है नए सितारे लेकर आता है और खुशियों से ये पर्व आपके जीवन को भर देता है हम बात करेंगे मकर राशी जातकों के लिए कैसा रहेगा ये दिवाली का पर क्या उनके जीवन में भी आएगा एक नया सवेरा क्या उनके जीवन में जो चल रही परिशानी है उससे उनको निजात मिल सकेगा इस सबी बाते हम जानेंगे इसके लिए आपको जुड़े रहना होगा हमारे इस विशेश कारिक्रम से और यही सब बताने के लिए हमारे साधिक फिर से मौझूद है डॉक्टर अजेब भामीजी जो की वर्ल्ट फेमिस एसुलोजर है साथ ही प्रेडिक्शन्स करते हैं तो बिना देर करें उनका स्वागत करते हैं अभिना लंग करते हैं बोट-बोट स्वागत है सर आपका नमस्कार मकर राशी के जातकों के लिए कैसा रहे का दिवाली का पर्व क्या उनकी परिशानी हो पाएंगी दूर मकर राशी के लिए यह बहुत ही अच्छा वर्ष है इस देवाली से लेकर उस देवाली तक अगली दिवाली तक इस्तितियां बहुत ही अनकूल है मनोकूल इस्तियां बनेंगी आगे बढ़ने के रास्ते बनेंगे और जो बीच में अब शुरू में दो-चार साल पहले जबरों थे वो खत्म होंगे और उस मुकाम पर आप पहुंच सकेंगे जिसके लिए आप इतने काफी लंबे समय से प्रियात्मिशे में तो मकर राशी के जाते को भी यह समय जो है अच्छा रहेगा जिन चीजों के लिए आप रियास करें ते वो कहीं ना कहीं आप हासिल कर पाएंगे बात करते हैं उस विश्य के बारे में कि प्रोफेशनलिजम क्यूंकि आज कर प्रोफेशनल कोर्सिस बढ़ गए तो प्रोफेशनलिजम में कैसा रहेगा समय जैनवरी से लेकर साथ दिसेंबर साथ नवेंबर से लेकर हमारा इच्छों की पूरती करने में आपको सफलता मिलेगी. राहू भी आपकी राशी से सफ्तम में है, तो अच्छा है. राशी में केतु है, केतु इन्ट्यूटि विज़्डम देता है, उससे बीच्छा है. हाला कि शनी आपकी राशी से 12th में है लेकिन 12th में शनी खराब नहीं है क्योंकि यह आपकी राशी का है तो कुल मिलाकर इन लोगों के लिजन का आपने जिक्र किया entrepreneur के लिए या जो creative field student है यह डिसंबर तक का महा बहुत ही uncool और monocool इसलिपिया बनाने वाले हैं तो मकराशी के जातकों ने सुना कि उनके लिए कितना अनुकूल है समय क्योंकि अगर आप जो भी चीज़े चाहते हैं आप अगलग फीड में जाना चाहते हैं तो इस समय आपके लिए सही रहेगा आप अपना सकते हैं बात करते हैं जैनुवरी से लेकर मार्च तक का समय व्यवसाई के रूप में कैसा रहेगा क्या आर्थिक सिति बदलेगी क्या सामाने रहेगी कि नहीं रहेगी बिसिस तो यह नक्षत्र जो है बिजनस वानों के लिए बहुत अच्छा है मर्कुरी का संबंदी बिजनस से होता है तो जो बिजनस से है या जो लोग नया काम शुरू करना चाहते हैं नई पाटनेशिप करना चाहते हैं विदेश जाना चाहते हैं या कोई बी जो भी व्यापार क प्राप्त होगी क्योंकि जिससे सर ने का कि ब्रैस्पति अतिचारी है कहीं न कई इसका प्रभाव आपकी राशी पर अच्छा रहेगा मकर राशी के जातकों को बस प्रयास करने की जरूवत है और कहीं न कई उनके लिए समय काफी अच्छा होने वाला है बात करते हैं ऑगस् उन लोगों के लिए जो कही न कई सोशल वर्स से जुड़े हैं समाजिक कारे कर रहे हैं और देश भग्ती देश के लिए सदेव तक पर तयार है उन वो लोग पॉलिटिकल हों किसी भी बैग्राउं से उनके लिए कैसा रहेगा समय आई जानते हैं इस दोरान में क्या होगा संबंध बनाने के लिए अच्छा है जब आप नई संबंध बना रहे हैं जोशल मीडिया से संबंध रखते हैं या आप पॉलिटिक्स से या स्वामाजी कारें उसे जुड़े हुएं जो भी अंवी काम है जहां आप लोगों से मिलते हैं ज्यां संबंधों अ किसी खास प्र और अगली दिवारी तक 2019 तक कैसा रहेगा समय मकर राशी के जातकों के लिए कोट कचेरी के बारे में अगर हम जाने फैमिली डिस्पीट के बारे में जा रहे हैं तो उनके लिए कि उन्हें कहीं न कहीं सामना करना पड़ सकता है कि नहीं यह जानते हैं क्या में रहे हैं पूरे दौरान में हम देख रहे हैं कि परती पहले अतिचारी था अभी तक tela सुछारी अधिट के सीधование थेSwag जाने हैं वैसी काफी लंबे सब सुन्जे नहीं वो सुना सकते हैं और अगर प्रापटी खरीदना हो बीचना हो सब के लिए अच्छा समय है और आर्थिक स्थिती के लिए अच्छा समय है और धन का कोई नया श्रोत भी आपको प्राप्त हो सकता है और आपके मान सम्मान में और आर्थिक स्थित्री में बड़ोत्री होगी दार्मिक जगह में भी आपका जो है कहीं न कहीं लोग आपको जानेंगे पहचानेंगे सम्मान होगा पिया रिलेशन्स भी बनेंगे कम्यूनिकेशन स्किल्स भी आपकी बढ़ेंगी और आपके लिए कारे छेत्र से लेकर पढ़ाई लिखाई तक हर चीज के लिए आपके लिए समय बहुत ही अनुपूल है बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब कर में हमने आपको बताया मकराशी के जातकों के लिए कैसा रहेगा आने वाला समय क्या उनके लिए शुब रहेगा और किस तरीके से ये समय उनको खुशियों से भर देगा बस जरूरी है कि आप भूले ना क्योंकि हम बताएंगे अगले एपिसोड में अगले विशेश कारिकरम में अगली राशी के बारे में उसके लिए आपको हमा आस्टरलोजी की सतीक जानकारी के लिए विशु विख्यात आस्टरलोजर अजय भामवी के यूट्यूब चानल एबी सी चानल को सब्सक्राइब लाइक और शेर करें लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें